Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए Kurti की cutting लेकर के आई हूँ और ये मैं बना रही हूँ दस साल नौ साल की बच्ची के लिए। तो उसके लिए देखिए कमीज की जो लेंथ है वो थर्टी टू इंचज़ है, तीरा मैंने लिया है, तीरा साढ़े दस इंच है, छाती पच्चीस इंच है, कमर ट्वेंटी थ्री इंच है, हिप ट्वेंटी सिक्स इंच है और आर्म होल सिक्स इंच है। कमर लेंथ हमारी टेन इंच पे आएगी और हिप लेंथ हमारी फिफ्टीन इंच पे आएगी। तो इसको देख रहा देख कर आप बड़ी जो औरतें होती हैं उनकी Kurti को भी स्टिच कर सकते हो। उसकी वीडियो भी मैं आपको बहुत जल्द लाऊंगी। तो आज की वीडियो मैं अपनी नाइन ईयर के बच्चे के लिए बना रही हूँ। तो अगर आपकी भी इस तरह से है तो आपको इस इस मेजरमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, वो मैंने आपको दिखा दिया है। तो सबसे पहले हमने अपनी Kurti को देखिए इस तरह से जो फैब्रिक है उसको फोल्ड कर लेना है फोर लेयर में। इसकी चौड़ाई मैंने रखी है देखिए साढ़े नौ इंच है, मेरा फोर लेयर में कपड़ा है ये। तो सबसे पहले तो हम देखिए यहाँ पर आधा इंच ऊपर रखेंगे। आप पूरी वीडियो देखिएगा, मैंने इस इसमें आपको stitching और cutting सब कुछ सिखाया है। तो सबसे पहले हम यहाँ से लेंथ लेंगे। लेंथ मेरी थी थर्टी वन इंच, तो एक इंच मैं रख रही हूँ यहाँ पर फोल्ड के लिए, थर्टी टू इंचज़ मैं रख रही हूँ। जैसे मैं छोटे बच्चे को बना रही हूँ तो मुझे यहाँ पर इसको सिलाई देनी है नीचे। अगर आप तुरपाई करना चाहते हो तो आपको थ्री इंच फिर रखना पड़ेगा नीचे मार्जिन के लिए। अब यहाँ से आगे हम लेंगे तीरा, तो तीरे का हम लेंगे आधा, जैसे साढ़े दस इंच था तो मैं यहाँ पर सवा पाँच इंच रख रही हूँ। मैं थोड़ा सा ज़्यादा इसको रख रही हूँ क्योंकि मुझे बोट नेक बनाना है, तो साढ़े पाँच इंच मैं यहाँ पर रख रही हूँ। अब हमें यहाँ से नीचे लेना है आर्म होल, तो आर्म होल हम लेंगे सिक्स इंच। बहुतों को कन्फ्यूजन रहता है जैसे आर्म होल हम कितना रखेंगे बच्चे के लिए, तो सिक्स इंच आपका इनफ होगा अगर आपका नाइन से टेन साल की बच्चे हैं। तो अब यहाँ से आगे भी हम तीरा लेंगे और इधर से हम नीचे को आर्म होल लेंगे और इसको बॉक्स की शेप में मिला लेंगे। तो इस तरह से देखिए हमने इसको मिला लिया है। अब हम यहाँ से आगे लेंगे छाती, तो छाती का हम रखेंगे one fourth of round bust, मतलब राउंड चेस्ट। छाती का चौथा हिस्सा हम रखेंगे, प्लस हाफ इंच आपने लूजिंग के लिए देना है, तो मैं रख रही हूँ यहाँ पर सेवन इंच। अब यहाँ से ऊपर से नीचे हम लेंगे, पहले कमर लेंथ लेंगे जो हम लेंगे टेन इंच पर, और उसके बाद हम लेंगे हिप लेंथ जो हम लेंगे फिफ्टीन इंच पर। इसका बहुतों को कन्फ्यूजन रहता है तो इसीलिए मैंने बताया ये। तो उसको थोड़ा सा लूज में बना रही हूँ। यहाँ पर फिर से हमने कमर का चौथा हिस्सा लेना है और प्लस उसमें हाफ इंच कर लेना है। वैसे ही हिप का भी चौथा हिस्सा लेना है और उसमें भी हम हाफ इंच प्लस कर लेंगे। बच्चों को क्या होता है कि उनकी बराबरी होती है, जैसे छाती और कमर बराबर ही होती है, तो इसलिए हम बराबरी ले रहे हैं। और नीचे मैं जो पल्ला है वो भी मैं पूरा जितने मेरी हिप है उसी के बराबर मैंने अपना पल्ला भी रखा है। नीचे उतना ही हिप के बराबर मैंने यहाँ पर पल्ला रखा है। वैसे आप एक इंच प्लस भी कर सकते हो, पर इसको मैंने सीधा स्ट्रेट ही मिला लिया है।
अब देखिए ये हमने बना लिया। अब यहाँ से एक एक इंच हम मार्जिन रखेंगे, वन इंच हम मार्जिन रखेंगे, आगे भी वन इंच मार्जिन रखेंगे। सारा मैंने यहाँ पर वन वन इंच मार्जिन रखा है क्योंकि मैं इसको सिलाई देने वाली हूँ, सिलाई दे के मैं इसको स्टिच करूँगी, इसलिए मैंने यहाँ पर वन वन इंच का मार्जिन रखा है। अगर आप जैसे तुरपाई करना चाहते हो तो फिर आप डेढ़ इंच रखिएगा और इसको भी हम देखिए यहाँ पर मिला लेंगे। तो अब हम इसकी देखिए पहले तो हम ऊपर इसके पहले आर्म होल की शेप देंगे। यहाँ पर नीचे हमारी हो गई है, यहाँ से हम देंगे आर्म होल की शेप। तो इसमें फ्रंट की कटिंग देने की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए हम सिर्फ इसको ये ही देंगे। तो अब हमने यहाँ से आधा इंच नीचे डाउन जाना है और तीन इंच हमने इसका गला रखना है और इसको तिरछे में आधे इंच पे मिला लेना है और इस आधे इंच को यहाँ पर मिला लेंगे। यह हमारी कटिंग वाली हो गई, थोड़ा सा डाउन जो जाता है। अब गले की हम लंबाई लेंगे, तो गले की लंबाई मैं यहाँ पर रख रही हूँ तीन इंच, क्योंकि मैं बोट नेक इसको बना रही हूँ इसलिए थ्री इंच मैं इसको रख रही हूँ। तीन इंच मेरा लंबाई में है और तीन इंच मेरा चौड़ाई में है। तो ये मेरा फ्रंट का है और इसको हम राउंड की शेप दे देंगे। अब मैं बैक का इसमें थोड़ा सा आधा इंच मैंने कम रखा है बैक का और इसको इस तरह से हमने मिला लिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे, तो कटिंग देखिए हम यहाँ से इसकी स्टार्ट करेंगे और इधर से हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। अगर आपको सीखने में कुछ भी दिक्कत आ रही है आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर एक बार आपको समझ नहीं आता है तो आप प्लीज़ वीडियो दो तीन बार देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। मैं हर एक बार, बार कोशिश करती हूँ कि आपको हर चीज़ वीडियो में क्लियर रहे। अब इसमें देखिए हमने सिर्फ जो ऊपर आर्म होल की शेप दी है वो हमने सिर्फ बैक की देनी है, इसमें फ्रंट की नहीं दी जाती बच्चों को। और यहाँ से हम देखिए कट कर लेंगे इसको, तिरछा हमारा कट होगा, जैसे मैंने आधा इंच डाउन लिया है नीचे को, और जो दूसरा है वो सिलाई का आएगा। तो अब सबसे पहले हम चारों पे देखिए बैक का नेक कट कर लेंगे। ये देखिए ये हमारा बैक का नेक है, वही हमने कट किया। अब हम बैक का हटा देंगे, जो बैक का पार्ट है उसको देखिए सेंटर से निकाल देंगे और इस तरह से फ्रंट का पार्ट रखेंगे और फ्रंट के गले की भी हम कटिंग कर लेंगे। बराबर आपने रखना है, ध्यान रखना है आपका जो shirt है वो बराबर होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए कटिंग हमारी हो चुकी है। अब हम काटेंगे बाजू। तो बाजू देखिए इस तरह से मैंने फोर लेयर में रखा है कपड़ा, इस तरह से आपको भी फोर लेयर में रख लेना है। अब यहाँ से हम देखेंगे लेंथ अपने बाजू की, ठीक है, उससे आपको आधा इंच ज़्यादा रखना है, एक इंच आपको नीचे मार्जिन के लिए रखना है, एक या आधा इंच अगर आप सिलाई देना चाहते हो, और बाकी ऊपर आपको आधा इंच ज़्यादा, मतलब टोटल आपकी जितनी लेंथ है उसे आपको प्लस डेढ़ इंच कर लेना है। तो यहाँ से देखिए मैं ले रही हूँ अपने बाजू की लेंथ साढ़े बारह इंच और यहाँ से आगे को हम लेंगे सिक्स इंच, जितना हमने आर्म होल लिया है उतना ही हम इसको भी लेंगे। और यहाँ से नीचे हम जाएंगे ढाई इंच डाउन, मतलब two point five inches down जाएंगे और उसको तिरछे लाइन में मिला लेंगे।
इस तरह से हमने मिला लिया इसको और इसको राउंड में हमने इस तरह से मिला लेना है। अब हम नीचे इसकी मोरी रखेंगे। याद रखिए आगे मेरा एक इंच मार्जिन के लिए है, फोल्ड के लिए जो मेरा आएगा, यहाँ से मैं ले रही हूँ साढ़े तीन इंच और इसको मैं मिला लूँगी इधर ऊपर तिरछे में। तो ये हमारी सिलाई यहाँ से आएगी। अब हम लेंगे कटिंग के लिए मार्जिन। तो मार्जिन हमने वन इंच का रखना है बाहर की तरफ को, देखिए इस तरह से, और यहाँ से हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। नीचे भी मैं थोड़ा सा तिरछा लगा रही हूँ ताकि हमें पता रहे कि यहाँ से हमारा फोल्ड होगा बाजू, जैसे मोरी बाजू की, और इसको इस तरह से हमने कट कर लेना है। जैसे अगर मैं आपको बता रही हूँ वैसे अगर आप कटिंग करोगे ना तो बच्चों की आपकी फिटिंग भी अच्छी आएगी और आपको बाजू जोड़ती बार भी दिक्कत नहीं आएगी। आगे से भी मैं अपने बाजू सेपरेट कर रही हूँ और इसमें भी आपको देखिए फ्रंट के कटिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब आ जाइए इसकी stitching पर। तो सबसे पहले हम देखिए इस तरह से Kurti को खोलेंगे, इसका फ्रंट का पार्ट हमने लेना है। अब हमें काटनी है एक ओरे पट्टी, तिरछी पट्टी जो आपको कटिंग करना आती होगी। तो इस तरह से हमने देखिए राइट साइड इसके अंदर की तरफ को रखनी है और इस तरह से हमने इसमें क्वार्टर इंच मार्जिन रखते हुए इसको स्टिच कर लेना है। तो यहाँ से हम इसको राउंड में सिलाई देते जाएंगे और जैसे मैं देखिए आपको फ्रंट का बता रही हूँ वैसे ही आपको बैक का भी जोड़ना है। बैक का गला भी सेम आपको इसी तरह से ओरे पट्टी ज्वाइन करनी है, क्योंकि ये बच्चों का है, आप बड़ों पे भी इस तरह से ओरे पट्टी लगा सकते हो। अब इसको हमने इस तरह से रखना है, जो मार्जिन है ऊपर की तरफ को रखना है और इसको इस तरह से अंदर की तरफ दबाते हुए इसके ऊपर हमने सिलाई लगाते जाना है। ध्यान रहिए हमारी सिलाई जो हम ओरे पट्टी लगा रहे हैं उसके ऊपर ही आनी चाहिए, Kurti के ऊपर आपकी सिलाई नहीं आनी चाहिए, वरना फिर आप उससे आपका नेक खराब हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए हम पूरी सिलाई लगा लेंगे ये। तो अब हमने देखिए सिलाई लगा ली है। अब जो भी हमारा देखिए कपड़ा आपका अंदर की तरफ बढ़ेगा इसको आपने कट कर लेना है, क्योंकि डेढ़ इंच की हमारी इसकी चौड़ाई होगी बिड जो इसकी और पट्टी की है, तो ये बढ़ेगा आपका, इसलिए आपको मार्जिन कट कर लेना है। अब इसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे यूं और इसके ऊपर हम एक पैर की सिलाई चला देंगे। मतलब एक पैर अगर आप नहीं समझते हो तो क्वार्टर इंच से थोड़ा कम आपको सिलाई लगानी है। जैसा आपने रेडीमेड गले के ऊपर देखा होगा वैसे ही लुक इसका आएगा एकदम। तो देखिए सिलाई हमारी लग चुकी है और इसी तरह से देखिए मैंने बैक का भी अपना गला प्रिपेयर कर लिया है। अब हम इसको इस तरह से रखेंगे, ये देखिए बैक का भी प्रिपेयर कर लिया है। अब हम इसकी राइट साइड अंदर की तरफ को रखेंगे Kurti की और रॉन्ग साइड हमारी ऊपर की तरफ को रहेगी। अब हम इसके शोल्डर ज्वाइन करेंगे, तीरा वाली सिलाई हम देंगे और जैसे हमने देखिए निशान लगाया था नीचे को हाफ इंच डाउन जाते हुए वैसे ही हम इसकी सिलाई लगाएंगे। इस तरह से हम दोनों तरफ इसको जोड़ लेंगे शोल्डर। अब दूसरी तरफ भी हमने सिलाई लगा लेनी है। अगर आपको सीखने में प्लीज़ मैं बार बार बोलती हूँ कुछ भी दिक्कत आ रही है प्लीज़ कमेंट करते रहिए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा दूसरों के साथ, क्योंकि एक आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। तो तीरे वाला सिलाई देखिए यहाँ पर हमारी हो चुकी है। अब हमने देनी है इसकी फिटिंग वाली सिलाई।
तो यहाँ से देखिए सबसे पहले तो हम इसको बराबर कर लेंगे, इक्वल होना चाहिए, और यहाँ से हिप तक हम सिलाई लगाएंगे और हिप से फिर से हम वापस ऊपर की तरफ को हो जाएंगे। तो इस तरह से देंगे। अगर आप देखिए अपने बच्चे के लिए बना रहे हो, जैसे घर में अपनी बेटी के लिए बना रहे हो, तो आप पहले एक बार जैसे ये सिलाई दोगे फिटिंग वाली, उसके बाद आप चेक करके देख लीजिए कि आपको कहीं लूज़ या टाइट नहीं हो रहा है, तो फिर आपको दिक्कत भी नहीं होगी उससे, आप उसको फिर सिलाई दे सकते हो या निकाल सकते हो। तो अब हमने दूसरी तरफ भी निशान को डार्क करना है। तो पहले हम यहाँ पर डार्क कर लेंगे, ये वाला जहाँ पर हमने सिलाई लगाई वहाँ पर हम इस निशान को डार्क कर लेंगे मार्के से और सेंटर से भी। और अब हम ये निशान इसको दूसरी तरफ लगाएंगे। तो इसको इस तरह से मोड़ेंगे, बिल्कुल बराबर हम रखेंगे इसको, बिल्कुल हमने बराबर रखना है, ध्यान रखना है आपने। अब इसको ऊपर से देखिए इस तरह से करेंगे, हाथ से आपको हल्का हल्का दबाना है इसको, और फिर ये निशान आपका दूसरी तरफ आसानी से ड्रॉ हो जाएगा। या आप चाहे तो पहले भी इसको लगा सकते हो, अगर अभी आप नहीं लगाना चाहते जैसे, तो आप पहले जैसे cutting करते हो उस टाइम भी आप इसको लगा सकते हो। देखिए अच्छे से हमारा यहाँ पर ये डार्क हो गया है, आप चाहे तो और डार्क भी इसको कर सकते हो। अब हम इसके ऊपर भी सेम वैसे ही सिलाई लगा लेंगे, हिप तक सिलाई लगाएंगे और हिप से फिर से वापस हो जाएंगे। अब हम अपनी ये सिलाई हमारी लग चुकी है। अब हम बाजू को ज्वाइन करेंगे। तो बाजू पर भी आपने दोनों तरफ इसी तरह से जो निशान है आप लगा लेना है दोनों बाजू के ऊपर जो फिटिंग वाला है। सबसे पहले हम मोरी मोड़ेंगे। तो जितना भी हमने मार्जिन रखा था मोरी को, आप वो आपने इस तरह से मोड़ना है और यहाँ पर आपने सिलाई लगा लेनी है। जैसे हम एक बाजू में सिलाई लगा रहे हैं वैसे ही हम दूसरे बाजू के ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे। और पूरा मैं इसको सिलाई से ही तैयार करने वाली हूँ, मैं कहीं भी इसको तुरपाई नहीं करूँगी। तो ये देखिए दोनों बाजू पे मैंने सिलाई लगा ली है। अब हम लगाएंगे इसकी फिटिंग वाली सिलाई। तो यहाँ से हम इसकी सिलाई लगाएंगे। देखिए मोरी से हम लगाना स्टार्ट करेंगे ऊपर तक, यहाँ से हम इसकी सिलाई लगाएंगे ऊपर तक। और दूसरे बाजू में भी सेम हमने वैसे ही सिलाई लगानी है। पहले जब आप सिलाई लगाते हो तो नीचे से आपको एक बार पक्का कर लेना है इसको, क्योंकि फिर उससे आपकी सिलाई नहीं निकलेगी, वरना फिर जैसे नीचे से सिलाई निकल जाती है। तो दोनों बाजू देखिए मैंने यहाँ पर स्टिच कर ली है। अब हमने अपनी बाजू को इस तरह से रखना है, राइट साइड की तरफ को इन दोनों को पलट देना है और अब हम इनको जोड़ेंगे। जोड़ने से पहले आपने एक बार इसको नाप के जरूर देखना है। देखिए जो सिलाई वाली लाइन है वो हमारी सिलाई से आपने मिलाना है।
यहाँ पर देखिए, ध्यान से देखिएगा यहाँ पर, क्योंकि बाजू जोड़ने में बहुतों को दिक्कत आती है। तो इस तरह से सबसे पहले हम पकड़ेंगे देखिए, और इसको पहले देख लेंगे कि कहीं आपका छोटा बड़ा तो नहीं आ रहा है, क्योंकि आपने खिंच बिल्कुल भी नहीं देनी है अपने बाजू को। देखिए मेरा बिल्कुल इक्वल ही आ रहा है। अगर आप इस तरह से मेरे हिसाब से stitching सीखोगे तो आपका बिल्कुल इक्वल आएगा ये। इस तरह से आपको रखना है। और अब यहाँ पर देखिए ये जो हमारा बाजू वाली सिलाई है, ये आपको जो आपका फ्रंट पार्ट है Kurti का, उस तरफ आपको थोड़ी सी बढ़ा के रखनी है ये सिलाई, तब आपकी फिटिंग जो है बहुत अच्छी आती है। और इसका जो मार्जिन है वो हमने इस तरह से मोड़ना है और इसको हमने क्वार्टर इंच मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लेनी है। ध्यान ये रहे कि आपको कहीं से भी कपड़े को खींचना नहीं है, ना आपको बाजू का कपड़ा खींचना है, ना ही आपको shirt का कपड़ा खींचना है, क्योंकि आपका कपड़ा ये बिल्कुल इक्वल होगा। आपको पहले नाप के देख लेना है, अगर आपका कहीं छोटा बड़ा आ रहा है तो आप सिलाई निकाल सकते हो या सिलाई दे सकते हो। और इस तरह से दो सिलाइयाँ मैं यहाँ पर बाजू पर लगा देती हूँ। दोनों बाजुओं देखिए मैंने इसी तरह से ज्वाइन कर ली है। ये देखिए अब हम इसको देखिए राइट साइड की तरफ को टर्न करेंगे। मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगी ताकि आपको दिखे। यहाँ पर देखिए सिलाई मेरी कितने अच्छे से आई है। धागे मेरे बाहर निकले हैं तो उनको मैं कट कर रही हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छे से इस तरह से हमारी बाजू ज्वाइन होती है। दोनों बाजू आपको आप देख रहे होंगे। ये देखिए अब हम इसको देखिए पल्ला इसका फोल्ड करेंगे नीचे से। तो पल्ले के लिए देखिए हमने पहले मार्जिन रखा हुआ है। जैसे मैं आपको फ्रंट का बता रही हूँ वैसे ही आपको बैक का भी करते जाना है। ये मार्किंग आपको सारे पहले डार्क कर लेनी है और बैक के पार्ट में भी आपको ये मार्किंग डार्क कर लेनी है, शिफ्ट कर लेनी है। बैक के जो पार्ट है आपका उसी में भी आपको शिफ्ट कर लेनी है ताकि आपको कहीं से भी छोटा बढ़ाना हो आपका जो पल्ला है। यहाँ से पहले एक देखिए आधा इंच इसको अंदर की तरफ को फोल्ड करेंगे, फिर इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से देखिए हम ये सिलाई लगाएंगे और बैक का जो पल्ला है उसको भी आपको इसी तरह से फोल्ड कर लेना है। ये नीचे वाला पल्ला है हमारा, तो यहाँ पर मैं सिलाई लगा रही हूँ। आप चाहे तो तुरपाई करना चाहते हो तो फिर आप प्रेस से भी इसको फोल्ड कर सकते हो, फिर आपको ये इस तरह से लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बट मैं आपको इस तरह से बता रही हूँ ताकि आपकी जो Kurti है वो बिल्कुल रेडीमेड लुक दे, इसलिए मैं इसको सिलाई करके बता रही हूँ, क्योंकि बच्चों का है तो आपको सिलाई लगाना ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए और अब देखिए साइड से हम सिलाई देंगे, बट साइड से सिलाई देने से पहले हमें अपने कपड़े को बिल्कुल सीधा करना होगा। इस तरह से हम रखेंगे अपने ये जो हिप से नीचे को सिलाई आ रही है, यहाँ पे देखिए आपको कपड़ा थोड़ा सा बड़ा हुआ दिखेगा साइड का, तो यहाँ से हम इसको पहले बराबर कर लेंगे बिल्कुल। ये आपको सारा बराबर इसी तरह से कर लेना है, फिर हम इसको फोल्ड करेंगे। और जब भी हम इसको सिलाई लगाएंगे देखिए एक फोल्ड हम इस तरह से करेंगे और दूसरा इस तरह से करेंगे। और जब भी आप देखिए ये सिलाई लगाते हो, ये जो हिप की तरफ को सिलाई लगाते हो नीचे से, तो ये आपने हर बार पल्ले से ऊपर की तरफ हिप की तरफ को लगानी है, चाहे वो फ्रंट का पार्ट है चाहे वो बैक का पार्ट है। उससे आपका फिर नीचे की तरफ नहीं बढ़ता है। कुछ क्या करते हैं कि ऊपर से भी सिलाई नीचे की तरफ को लगा देते हैं, उससे आपका नीचे का पार्ट फिर बढ़ेगा। ऐसे आप ऊपर की तरफ को लगाओगे तो आपका पार्ट नहीं बढ़ेगा, आपका बिल्कुल इक्वल रहेगा नीचे से पल्ला और देखने में भी सुंदर लगता है। तो यहाँ पर हिप तक हम सिलाई लगाएंगे। देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिएगा क्या कर रही हूँ मैं, ये देखिए। और हिप से आपका कपड़ा बिल्कुल बराबर होना चाहिए। अब यहाँ से हिप से थोड़ा सा ऊपर हम इसको इस तरह से सुई नीचे काट के रखेंगे, इसको बिल्कुल सेंटर पे जहाँ हमारी सिलाई आ रही है यहाँ पर आपने रखना है। और यहाँ से फिर नीचे आपने बिल्कुल सिलाई के ऊपर सिलाई लगानी है ताकि वो सिलाई आपकी बाहर ना दिखे। बिल्कुल सेंटर में आपको ये सिलाई चलानी है। या आप चाहे तो फिर यहाँ पर भी स्टॉप कर सकते हो ऊपर, जैसे साइड को आपने सिलाई लगा ली तो ये देखिए यहाँ पर आपको दिख रही होगी, ये देखिए। अब हम दूसरी तरफ भी इसी तरह से करेंगे, तो दूसरी तरफ भी थोड़ा सा जो बड़ा हुआ होगा उसको आपने कट कर लेना है। यहाँ पर मुझे हल्का सा बड़ा हुआ लग रहा है तो मैं इसको बिल्कुल सीधा कर रही हूँ। अब हम इसको भी मोड़ेंगे, देखिए ये देखिए इस तरह से मोड़ेंगे और इसकी सिलाई भी देखिए हम नीचे की नीचे से ऊपर की तरफ को लगाएंगे, पल्ले से हम हिप की तरफ को सिलाई लगाएंगे। और ये बिल्कुल इक्वल होनी चाहिए आपकी, इस बात का आपने ध्यान रखना है। और सेम इसी तरह से आपको देखिए बैक का जो पार्ट है उसको भी फोल्ड कर लेना है, इसको नापते हुए आपको उसको भी फोल्ड कर लेना है। और यहाँ भी देखिए हमने बिल्कुल हिप से थोड़ा सा ऊपर इसको सिलाई को रोक देना है। यहाँ से आगे को हम सिलाई लगाएंगे बिल्कुल सेंटर में, आपको यहाँ पर सुई को काट के रखना है और बिल्कुल बीच में ये सिलाई जहाँ से हमारी हिप वाली सिलाई आई है वहाँ पर लगा लेना है। तो देखिए इस तरह से मैंने अपनी Kurti को प्रिपेयर कर लिया है। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी Kurti ये बनकर तैयार हुई है। I hope आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।